hello friends, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, aaj ke video mein जानेंगे आज का इतिहास में 11 सितंबर की ऐतिहासिक घटनाएं। साथ ही जानेंगे 11 सितंबर को जन्मे प्रमुख व्यक्ति और 11 सितंबर को प्रमुख व्यक्तियों के निधन और दिवस। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं 11 सितंबर की महत्वपूर्ण घटनाएं। तो 11 सितंबर में अलेक्जेंडर हैमिल्टन अमेरिका के प्रथम वित्त सचिव सत्रह सौ नवासी में नियुक्त हुए थे। आज ही के दिन वर्ष 1803 को द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के अंतर्गत दिल्ली लड़ाई की शुरुआत की गई थी। प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन अठारह सौ छियानवे को शिकागो अमेरिका में आयोजित हुआ था। सितंबर वर्ष 1906 को महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह आंदोलन आरंभ किया था। अमेरिकी नौसेना ने 1919 को होंडुरास पर आक्रमण किया था। ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में 1922 को सचित्र दैनिक समाचार पत्र द सन न्यूज़ पेक्टोरियल का आरंभ हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्नीस सौ उनतालीस में इराक और सऊदी अरब ने एक साथ मिलकर जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा की थी। अमेरिकी रक्षा मंत्रालय पेंटागन का 1941 में निर्माण शुरू हुआ था। इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली फ्लोरेंस चैडविक उन्नीस सौ इक्यावन में पहली महिला बनी। उन्हें इंग्लैंड से फ्रांस पहुंचने में 16 घंटे और 19 मिनट लगे थे। विश्व वन्यजीव कोष का स्थापना 1961 में हुई थी। मशहूर English rock band the the Beatles ने उन्नीस सौ बासठ में अपने पहले एकल hit album love me do के गाने रिकॉर्ड किए थे। भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान 1965 में भारतीय सेना ने बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए दक्षिण पूर्वी लाहौर के निकट बुरकी शहर पर कब्जा कर लिया था। एयर फ्रांस का विमान संख्या 1611 नाइस के निकट 1968 में दुर्घटनाग्रस्त हुआ। हादसे में नवासी यात्रियों और चालक दल के छह सदस्यों की मौत हुई थी। मिस्र में 1971 में संविधान को अंगीकार किया गया। चिली के राष्ट्रपति साल्वाडोर अलांदे का 1973 में सैन्य तख्तापलट हुआ था। शिकागो में अठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने कट्टरता, सहिष्णुता और सभी धर्मों में निहित सच्चाई पर ऐतिहासिक भाषण दिए।
राष्ट्रमंडल संसदीय संघ में उन्नीस सौ छियानवे को पहली बार एक महिला अध्यक्ष निर्वाचित हुई। अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर 2001 को हुए आतंकी हमले में 6000 से अधिक लोग मारे गए थे। आज ही के दिन स्वीडन के विदेश मंत्री एना लिंद की 2003 में एक अस्पताल में मौत हो गई थी। चीन के विरोध के बावजूद 2003 में तिब्बत के धार्मिक नेता दलाई लामा से अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश मिले। गाजा पट्टी में 38 सालों में जारी सैन्य शासन समाप्त करने की घोषणा 2005 में की गई। पेस और डैम पेस और डैम की जोड़ी ने 2006 में अमेरिका ओपन युगल खिताब जीता। भारत के पूर्व प्रधान न्यायाधीश पी एन भगवती 2006 में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार समिति में चौथी बार पुनर्निर्वाचित हुए। प्रख्यात बांग्लादेशी लेखिका तस्लीमा नसरीन ने 2006 में भारतीय नागरिकता की मांग की। स्विट्जरलैंड के रोजर फेडरर को 2006 में लगातार तीसरी बार अमेरिकन ओपन टेनिस टूर्नामेंट खिताब जीता। अमेरिकी अंतरिक्ष यान 2006 में अटलांटिस अंतरिक्ष के साथ जुड़ा। यरूशलेम से सटे डेविड शहर में 2007 को लगभग 2000 साल पुरानी सुरंग का पता लगाया गया। रक्षा वैज्ञानिकों ने 2011 में बनाई ल्यूकोडर्मा की अचूक हर्बल औषधि। इस हर्बल द्रव और लगाने के लिए मलहम के रूप में होगी और इस दवा के व्यावसायिक उत्पादन और मार्केटिंग के लिए डीआरडीओ ने देश की एक फार्मास्यूटिकल्स कंपनी से करार किया, जो तकनीकी हस्तांतरण से इसका उत्पादन शुरू करने जा रही थी। सोमालिया की सेना के साथ 2012 को संघर्ष में अल शबाब के 50 आतंकवादी मारे गए। अब जानते हैं 11 सितंबर को जन्मे प्रमुख व्यक्ति। तो 11 सितंबर में अमेरिकी लेखक ओ हेनरी का जन्म अठारह सौ बासठ में हुआ। सुब्रमण्यम भारती का जन्म अठारह सौ बयासी में हुआ। भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, सामाजिक कार्यकर्ता और प्रसिद्ध गांधीवादी नेता विनोबा भावे का जन्म अठारह सौ पंचानवे को हुआ। प्रसिद्ध मराठी साहित्यकार आत्माराम रावजी देशपांडे का जन्म 1901 में हुआ। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत की ओर से पहला शतक लगाने वाले क्रिकेटर लाला अमरनाथ का जन्म 1911 में हुआ। आधुनिक काल के प्रसिद्ध हिंदी व राज राजस्थानी लेखक कन्हैयालाल सेठिया का जन्म 1919 में हुआ। दक्षिण भारतीय अभिनेत्री श्रेया सरन का जन्म उन्नीस सौ बयासी में हुआ। अब जानते हैं 11 सितंबर को हुए प्रमुख व्यक्तियों के निधन। तो ब्रिटिश कालीन भारत के प्रमुख नेता मुस्लिम लीग के अध्यक्ष मोहम्मद अली जिन्ना का निधन 1948 में हुआ। प्रगतिशील भारतीय कवि मुक्तिबोध गजानन माधव का निधन उन्नीस को हुआ। शीत युद्ध के दौरान सोवियत संघ के सर्वोच्च नेता निकिता सुखोव खुचवेव का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ। भारतीय गुरु नीम करोली बाबा का निधन उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ। हिंदी कवयित्री और हिंदी साहित्य में छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक महादेवी वर्मा का निधन उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। <clears throat> अब जानते हैं 11 सितंबर के प्रमुख दिवस। तो अमेरिका में पैट्रियट डे मनाते हैं और अर्जेंटीना में शिक्षक दिवस मनाते हैं। तो दोस्तों aaj ke video में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.